नमस्कार दोस्तों, the learner point में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए कौन बनेगा टॉपर। इसमें 20 महत्वपूर्ण प्रश्न रहेंगे, आपको इन प्रश्न के जवाब देने हैं। जवाब देने कैसे हैं, आप एक पेन ले लेना, कॉपी ले लेना, 20 नंबर लिख लेना, उसके आगे आप अपने आंसर लिखते जाना। लास्ट में आप काउंट करना कि आपके कितने राइट हुए हैं या कितने रॉन्ग हुए हैं। कमेंट बॉक्स में आपका नाम टाइप करना है, यदि आप अपना प्लेस टाइप करना चाहे तो कर सकते हैं साथ में, और कितने आपके सही हैं वो बताना है। जो टॉपर रहेगा उसका वीडियो के ऊपर नाम लिया जाएगा। इसके साथ साथ यदि 15 से ऊपर भी आप सही कर पाते हैं तो भी आपका वीडियो में नाम लिया जाएगा। जो नेक्स्ट वीडियो अपलोड होगा उसमें नाम लिया जाएगा आपका। अब मैं ये सीरीज शुरू कर रहा हूँ। आपको करना क्या है, मैं जैसे ही प्रश्न बोलूँ आपके सामने 4 ऑप्शन होंगे, आप ऑप्शन सोच करके आप अपना टिक मार्क कर लेना। जैसे एक नंबर लगा लिया तो एक नंबर का आप अपना उत्तर लिख लेना। फिर मैं उत्तर बताऊंगा, तब आप मिलान करना कि आपका सही है या गलत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये कौन बनेगा टॉपर। पहला प्रश्न है, भारत का प्रथम वायसराय कौन था? आप अपना आंसर है वो सोच लेना। भारत का प्रथम वायसराय कौन था? Lord Dalhousie, Lord Hastings, Lord Canning, Lord Cornwallis. तो दोस्तों आपको 30 सेकंड का समय मिलेगा, आप अपना आंसर सोच लीजिए। भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तो 30 सेकंड पूरे हुए। अब मैं बताता हूं दोस्तों इसका राइट आंसर क्या है। तो इसका राइट आंसर होगा सी राइट आंसर होगा लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग हो जाएगा। नेक्स्ट है, आदि ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा हुई? आदि ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा हुई? ऑप्शन ए है महादेव गोविंद रानाडे, बी है आत्माराम पांडुरंग, सी है केशव चंद्र सेन, डी है चंद्रावरकर। तो आप अपना आंसर सोच लीजिए, फिर आप लिख लीजिए, फिर मैं बताऊंगा तब आपका आप मिलान कर लेना। जैसे 30 सेकंड पूरे हो जाएंगे मैं इसका आंसर बता दूंगा आपको। तो दोस्तों टाइम पूरा हो गया है। आदि ब्रह्म समाज की स्थापना है वो केशव चंद्र सेन के द्वारा की गई थी, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, केशव चंद्र सेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवाजी व गणपति उत्सव किसके द्वारा आरंभ किया गया?
शिवाजी व गणपति उत्सव किसके द्वारा आरंभ किया गया? तो ऑप्शन ए है गोपाल कृष्ण गोखले, बी है विनायक दामोदर सावरकर, सी है बाल गंगाधर तिलक, डी है दादा भाई नौरोजी। आप अपना आंसर सोच लीजिएगा। 30 सेकंड का टाइम है आपके पास, नहीं तो आप वीडियो रोक भी सकते हैं। आपको यदि ज़्यादा सोचना पड़े तो वीडियो रोक लिया करें आप। शिवाजी व गणपति उत्सव किसके द्वारा आरंभ किया गया? तो दोस्तों टाइम है वो पूरा हो गया 30 सेकंड का। तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा सी, बाल गंगाधर तिलक। शिवाजी व गणपति उत्सव आरंभ किसने किए थे? बाल गंगाधर तिलक ने किए थे। नेक्स्ट है 4 number question, new India व कॉमनवेल्थ, न्यू इंडिया व कॉमनवेल्थ का संबंध किससे है? ये दो पुस्तकें हैं दोस्तों, न्यू इंडिया व कॉमनवेल्थ। ऑप्शन ए है दादा भाई नौरोजी, बी है RC Dutt, सी है गोपाल कृष्ण गोखले, डी है एनी बेसेंट। न्यू इंडिया व कॉमनवेल्थ का संबंध किससे है? Dada Bhai Naoroji, RC Dutt, Gopal Krishna Gokhale, Annie Besant. आप अपना आंसर सोच लीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, डी राइट आंसर हो जाएगा एनी बेसेंट। आप अपना सही है या गलत है वो टिक मार्क कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है 5 नंबर, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन हुआ, मतलब हुआ कहाँ पर था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन? सूरत, मुंबई, कोलकाता या मद्रास। 30 सेकंड का टाइम आपके पास सोचने के लिए, आप इसका आंसर टिक मार्क कर लीजिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन हुआ सूरत, मुंबई, कोलकाता या मद्रास। तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा बी, मुंबई में। नेक्स्ट है 6 नंबर, साइमन कमीशन भारत कब आया? साइमन कमीशन भारत कब आया? ए 1927, बी 1928, सी 1929, डी 1930। तो आप अपना आंसर सोच लीजिएगा। साइमन कमीशन भारत कब आया? 1927, 1928, 1929, 1930। तो इसका राइट आंसर है वो मैं बता रहा हूँ, आप अपना नोट कर लीजिएगा जो भी है। यदि नहीं कर पाए तो वीडियो को रोक लीजिए एक बार। तो इसका राइट आंसर है ए हो जाएगा 1927।
साइमन कमीशन भारत कब आया था? 1927 को आया था। नेक्स्ट है, भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव कब पारित हुआ? 6 अगस्त 1942, 7 अगस्त 1942, 8 अगस्त 1942 या 10 अगस्त 1942। आप अपना जो भी राइट आंसर है वो टिक मार्क कर लीजिएगा या वीडियो को रोक लीजिएगा। 30 सेकंड का टाइम आउट होते ही मैं इसका आंसर बता दूंगा। तो चलिए, टाइम आउट हो चुका है। भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव कब पारित हुआ था? तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा सी, 8 अगस्त 1942। 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव पारित हुआ था। नेक्स्ट 8 नंबर क्वेश्चन, भरतपुर के जाट राज्य का वास्तविक संस्थापक कौन था? सूरजमल, राजा राम या बदन सिंह या जवाहर सिंह। क्वेश्चन मैं रिपीट करता हूं, इतने में आप क्वेश्चन देख लीजिएगा, ऑप्शन देख करके आप अपना ऑप्शन टिक कर लीजिएगा। भरतपुर के जाट राज्य का वास्तविक संस्थापक कौन था? Option A Surajmal, B Raja Ram, C Badan Singh, D Jawahar Singh. तो 8 का राइट आंसर मैं बता रहा हूं आपको, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, भरतपुर के जाट राज्य का वास्तविक संस्थापक सी बदन सिंह था, बदन सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है 9 नंबर, संवाद कौमुदी रचना किसकी है? ऑप्शन ए है देवेंद्रनाथ टैगोर, बी है राजा राम मोहन राय, सी है स्वामी दयानंद सरस्वती, डी है ईश्वरचंद्र विद्यासागर। आप अपना आंसर सोच लीजिएगा, फिर मैं इसका आंसर बताऊंगा। संवाद कौमुदी रचना किसकी है? तो 30 सेकंड का टाइम आपके पास, वैसे आप अधिक टाइम लेना चाहे तो वीडियो को रोक लीजिए। तो संवाद कौमुदी रचना है ये थी राजा राम मोहन राय के द्वारा लिखी हुई। तो संवाद कौमुदी रचना का संबंध किससे है? राजा राम मोहन राय। ये राजा राम मोहन राय द्वारा लिखी गई एक पुस्तक है। नेक्स्ट है 10 नंबर, डिस्प्रेस्ड क्लासेज एसोसिएशन की स्थापना कब हुई? डिस्प्रेस्ड क्लासेज एसोसिएशन की स्थापना कब हुई? 1927, 1920, 1928, 1937। दोस्तों टाइपिंग में थोड़ी मिस्टेक हुई है, ये लीजिए सही कर दिया। डिस्प्रेस्ड क्लासेज एसोसिएशन की स्थापना कब हुई? 1927, 1920, 1928, 1937। तो आपने अपना आंसर सोच लिया होगा या लिख लिया होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, 1920 बी। और ये बता दूं आपको, डिस्प्रेस्ड क्लासेज एसोसिएशन की स्थापना की थी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने, डॉक्टर BR Ambedkar, ठीक है, BR Ambedkar ji ने की थी इसकी स्थापना।
नेक्स्ट है 11 नंबर, इलाहाबाद की संधि कब हुई? 1772, 1764, 1765, 1771। 30 सेकंड का टाइम है आपके पास, आप अपना आंसर नोट कर लीजिए। इलाहाबाद की संधि कब हुई थी? 1772, 1764, 1765, 1771। तो चलिए मैं इसका राइट आंसर बता देता हूँ। इलाहाबाद की संधि है ये हुई थी 1765 में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, 1765। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस एक्ट के द्वारा ब्रिटिश कंपनी के व्यापार का एकाधिकार समाप्त हुआ? यानी किस एक्ट के द्वारा ब्रिटिश कंपनी, यानी जो ब्रिटिश कंपनी व्यापार करती थी भारत में, उसका एक ही एकाधिकार पूर्णतः समाप्त हो गया था। तो आपको उसका आंसर बताना है। ऑप्शन ए है 1773 रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा, बी है 1784 पिट्स इंडिया एक्ट के द्वारा, सी है 1993 चार्टर एक्ट के द्वारा, या 1813 का चार्टर एक्ट। तो इसका राइट आंसर आप बताना, आप अपना नोट कर लीजिए जो भी राइट आंसर है आपका, फिर मैं बताऊं इसका आंसर। तो चलिए दोस्तों टाइम पूरा हो गया है, मैं बताता हूं इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, 1813 के चार्टर एक्ट के द्वारा भारत में ब्रिटिश कंपनी के व्यापार का एकाधिकार समाप्त हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन के संस्थापक थे। रामकृष्ण मिशन के संस्थापक थे देवेंद्रनाथ टैगोर, स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद, रामकृष्ण परमहंस। तो इसका राइट आंसर आपको बताना है, इसमें ज़्यादा सोचने वाली बात ही नहीं है। वैसे भी आपको चलो टाइम दे देता हूँ 30 सेकंड का। रामकृष्ण मिशन के संस्थापक थे, तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा सी, स्वामी विवेकानंद। रामकृष्ण मिशन के संस्थापक थे स्वामी विवेकानंद। नेक्स्ट है 14 नंबर, ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राममोहन के द्वारा कब की गई? अब देखिए दोस्तों, यहाँ एक चीज़ और बता देता हूँ, आप इतने आंसर सोचिए इसका। 1816, 1820, 1828, 1830, इतने मैं आपको बता देता हूँ। आदि ब्रह्म समाज की स्थापना ऊपर आया था आपके, मैं दिखा देता हूँ। ये रहा, आदि ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इसका आंसर था केशवचंद्र सेन। और ब्रह्म समाज। तो ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय और आदि ब्रह्म समाज की स्थापना केशव चंद्र सेन, ये याद रखना। अब मैंने अपना इसका आंसर देखना है कि ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन के द्वारा कब की गई। तो ऑप्शन है 1816, 1820, 1828, 1830। तो टाइम आपका पूरा हो चुका है, तो चलिए मैं इसका राइट आंसर बता देता हूँ। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, 1828। नेक्स्ट है 1857। 1857 की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? Lord Canning, Lord Dalhousie, Ripon या इनमें से कोई नहीं। आपके पास 30 सेकंड का समय है, ज़्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं। तो 15 का राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, लॉर्ड कैनिंग। यानी 1857 की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? Lord Canning. Next है अनहैप्पी इंडिया के लेखक हैं। अनहैप्पी इंडिया एक पुस्तक है, उसके लेखक हैं तिलक, सुभाष चंद्र बोस, लाला लाजपत राय या इनमें से कोई नहीं। आपके पास 20 सेकंड का समय है इस क्वेश्चन के लिए, क्योंकि बहुत आसान है ये अनहैप्पी इंडिया। फिर मैं बताता हूँ इसका राइट आंसर। तो अनहैप्पी इंडिया पुस्तक के लेखक हैं ऑप्शन सी राइट हो जाएगा इसका, लाला लाजपत राय ने लिखी थी अनहैप्पी इंडिया। नेक्स्ट है भारत सेवक समाज की स्थापना की महात्मा गांधी, मोतीलाल नेहरू, चितरंजन दास, गोपाल कृष्ण गोखले। 20 सेकंड का समय आपके पास। भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? तो चलिए इसका टाइम पूरा हो चुका है, मैं बताता हूँ। भारत सेवक समाज की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी, डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है गांधी जी द्वारा चंपारण आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ किया गया? 1917, 1918, 1920 या 1930। आपका जो भी राइट आंसर है आप नोट कर लीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, गांधी जी द्वारा चंपारण आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ किया गया? तो 1917। नेक्स्ट है गांधी इरविन समझौते पर कब हस्ताक्षर किए गए? 5 जनवरी 1930, 5 मार्च 1931, 10 मई 1932 या 10 जुलाई 1932। आपको राइट आंसर बताना है इसका।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 5, सॉरी बी हो जाएगा इसका राइट आंसर 5 मार्च 1931, बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। गांधी इरविन समझौते पर कब हस्ताक्षर किए गए? तो 5 मार्च 1931, 5 मार्च 1931। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की? 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की? ए.ओ. ह्यूम, दादा भाई नौरोजी या टाटा या जवाहरलाल नेहरू? तो ये तो सिंपल सा है, 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की? तो आपने सोच लिया होगा आंसर। तो इसका राइट आंसर है वो ए हो जाएगा, ए.ओ. ह्यूम ने की थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना। तो दोस्तों ये थे आज के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न। आप कितने सही कर पाए हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और साथ के साथ आप चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन भी दबाना। ये है अपने YouTube channel का होम पेज, यहाँ पर सब्सक्राइब का बटन मिलेगा आपको, इसको आपको प्रेस कर देना है, पास में बेल आइकन मिलेगा वो दबा देना है। फिर मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में, जो टॉपर रहेगा उसका नाम कल लिया जाएगा।